इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यारी की ICC ने हाल ही में ODI रैंकेंग्स जारी कर दी है जिहां आपको बता दें कि ताजा ODI रैंकेंग्स ICC ने मई महीने की जारी की है और यहां पर टीम इंडिया दूसरे पाइदान पर बरकरार है आपको बता दें कि इस बार रैंकिंग्स में चेंज हुआ है पहले नंबर पर ब्रिटिश इंग्लैंड काबिज है इंग्लैंड की टीम ने 42 मैचों में 125 अंक प्राप्त किये हैं और वो नंबर वन टीम बन गई है आपको बता दें कि उसके बाद टीम इंडिया ने 45 मैचों में 122 अंक प्राप्त किये हैं और वो महज इंग्लैंड से 3 अंक पीछे हैं आपको बता दें कि आई-पियर खत्म होने के बाद भारत और इंग्लैंड की सीरीज एक डिसाइडर सीरीज होगी और नंबर वन बनने का मौका होगा वहीं तीसरे नंबर पर शांदार खेल खेल रही साउथ अफरिका टीम को घाटा हुआ है भारती टीम से हारने के बाद जिहां 6 मैच की वंडे सीरीज 4-2 से हारने के बाद साउथ अफरिका की टीम 34 मैचों में 113 अंकों के साथ तीसरे पायदान पर है चौत्य पायदान पर नुजिलैंड पहुच गई है 41 मैचों में केन विलियम संकी अगवाई वारीस टीम के पास 112 अंक है पांचवे पायदान पर आस्ट्रेलिया है 32 मैचों में 104 अंक के साथ तीम पांचवे पायदान पर है आपको बता दे कि आस्ट्रेलिया के लिए ये साल काफी खास तो नहीं रहा लेकिन प्रदर्शन जो है वो सिर्फ बैलनस रहा है चटे नमबर पर ICC चैंपियन्स ट्रोफी जीतने वाली पाकिस्तानी टीम 32 मैचों में 102 अंकों के साथ काबिज है और उस्ट्रेलियाई टीम को पचाडने से सिर्फ वो दो पॉइंट दूर है साथवे नमबर पर बांगलादेशी टीम जो किसी भी उलट फेर के लिए जाने जाती है बांगलादेश की टीम को 24 मैचों में 93 अंक प्राप्त है आठवे नमबर की बात की जो है तो श्रिलंकाई टीम 43 मैचों के साथ 77 अंक प्राप्त कर चुकी है और काफी जादा पीछड़ती हुई दिखाई दे रही है करीब 16 अंकों कांतर है श्रिलंका और बांगलादेश के बीच और श्रिलंकाई क्रिकेट के लिए काफी कुछ सोचने का विशह है नौवे नंबर पर वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर चुकी वेस्ट इंडीज है जिसने 29 मैचों में 79 अंक प्राप्त किये हैं और नौवे नंबर पर काबिस हैं वही ग्यारवे और बारवे नंबर पर जिंबाववे और आयरलेंड काबिस हैं जिंबाववे के 37 मैचों में 55 हैं और आयरलेंड के 20 मैचों में 38 हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स टेस्ट की रिपोर्ट